नए वीडियो में आपका स्वागत है अभी जेपूर के 200 फुट बाइपास अजमे रोड के इस चुराये पे हूँ और यहां से यह वीडियो शुरू कर रहे हैं और यहां से हम यह सामने आपके जो ब्रिज दिखाई दे रहे हैं इस ब्रिज से दिल्ली रोड पे चलने वाले ह और शिकर रोड तक हम इस ब्रिज के उपर जाएंगे तकरिबन 13,14,15 किलोमेटर के यह यातरा रहेगी और यह फूरा उपर उपर बाइपास रोड इसे बोलते हैं यह जेपूर के अंदर बाइपास जो अजमे रोड दिल्ली का है आई यह वीडियो शुरू करते हैं यह हाईवे जो दिल्ली से मुंबई जाता है यह देखिया आप यह आपके सामने जेपूर सिटी अजमेर 125 और मुंबई 1165 किलोमेटर यहां से है यह पूरा हाईवे काफी लंबा काफी बड़ा हाईवे जिस पे बहुत सारे ट्रक ही ट्रक चलते हैं ज्यादा तर्क क्ककी काफी लंबा है और इधर यह जो जारा आ यह मुंबई की तरफ अजमेर की तरफ जा रहा है और यदि हम इदर चले तो इधर दिल्लि का रस्ता आईए आगे लिका और उसी में आगे सिक्करोर घक गाने वाले हैं मैज यह आगे चलते हैं काफी बड़े बड़े ट्रट यहां से निकलते हैं और इसकी लंबाई की बात करें तो तकरीबन दिल्ली से मुंबई तक 1500 किलो मेटर है क्योंकि यहां से मुंबई तकरीबन 1200 किलो मेटर और दिल्ली तकरीबन 300 किलो मेटर है और यह पूरा हाइवे यहां जेपूर के अंदर पाइपास के रूप में निकाला हुआ है तो यह उपर उपर जिस पे अभी हम चल रहे हैं नीचे का ट्राफिक इसमें उप पंदरा किलोमेटर तक यहां जहां से हमने शुरू किया है वहां से सिक्का रोड तक आप निचे से उपर और उपर से निचे इसमें नहीं जा सकते हैं यह 14-15 किलोमेटर का हाईवे उपर उपर ही चलता है आए और आके चलते हैं और यह यहां निचे इस ब्रिज के रेल का लाइन है जो अजमेर को जाती है यह रेल लाइन अजमेर के लिए अभी यहां माल गारी यह खड़ी है निचे और यह पूरा हाईवे इस साइड में पूरा जैपुर का व्यू और यह दिल्ली की तरफ जाता हूँ हाईवे और इधर हम गोंके देखेंगे दिये अजमेर और मुंबई को जाता हूँ हाईवे आईए इसी आईवे पे और आगे चलते हैं और यह रोड के बीच में इस गाड़ी का तायर फट गया अब यह भाई तायर खौल रहा है उसकी मरमत कर रहा है द्राइवरों के लिए यह दिये ऐसा हो जाता है तो बीच रोड में काम करना बहुत जोखिम बरा है क्योंकि यह पर बहुत स्पीड से ट्रक आते हैं और यहां बड़ा हादसा होने का खत्रा रहता है लेकिन अभी यह बीच में फट गया तो क्या कर सकता है यह देखिये बीच रोड में कैसे यह टायर फटा है और यह पिक अप यहां बीच में खड़ी है आईए और आगे चलते हैं और अभी हम यहां यह कालवा रोड है नीचे इसी हाइवे के नीचे से यह जो रोड चल रहा है यह कालवा रोड और आगे नागोर जोदपूर जोईसेलमेर को जाने वाला रोड और यह सामने जोट वारडत means और ये सामने से कालवार रोड आता हुआ इसी ब्रिज के नीचे से ये रोड आगे निकलता है कालवार गाउं आगे आता है उसी गाउं के नाम से ये कालवार रोड है और ये अपना हाईवे आईए और आगे चलते हैं और ये इसी हाईवे पे सामने आपके वर्दमान का बेल्डिंग यह टाउन सिप वर्दमान काड़ता है इसी हाइवे पे यह जोड़ वाड़ा के अंदर और यह हाइवे और यह हाइवे के इस साइड में आईए और आगे चलते हैं और यह एक और रेल लाइन यहाँ पर जो शिकर को और आगे फिर हिशार और गंगानगर को जाने वाला रोड जो ट्रेक है रेल का यह इदर से रेलवे सेशन से आता है और इदर यह शिकर की तरफ आगे रिंगेस और शिकर की तरफ जाता है यह रेल का लाइन इसी हाईवे के नीचे से और ये दिल्ली अजमेर या दिल्ली मुंबई हाईवे जिस पे अभी हम चल रहे हैं आईए और आगे चलते हैं और ये बाई से गंदे का जूस पीलिया हमें ये हाईवे के ऊपर ही जूस वाला भाई भी मिल गया आईए और आगे चलते हैं अब यहां से शुरू किया था तक्रीबन बारा किलोमेटर आ गए हैं और ये हाईवे अभी भी उपर ही चल रहा है नीचे की जो गाड़ियां उपर नहीं आ सकती उपर से गाड़ियां भी नीचे नहीं जा सकती जब तक आगे वाला कट शिक्करोड वाला नहीं आ जाता है तब तक उपर उपर ही चलना पड़ता है आईए और आगे चलते हैं और ये यहां लोहा मंडी माचेडा का रस्ता है और इधर ये सामने ट्रांसपोर्ट का पुरा ओपिस है और इसके पीछे अनाज मंडी है और ये सिक्करोड का कट आगया भी हम लोग सिक्करोड के कट के उपर हैं सिधा जाएंगे तो आगे दिल्ली को जाता है ये रोड आगे जो जा रहा है और ये जो नीचे इदर गूम रहा है ये सिक्करोड इस ब्रिज के नीचे जो है वो सिक्करोड मिल जाता है तो इस झाल र स्वालेट